समाधान।
निसंदेह ये समस्या संसार में बढ़ती जा रही है बहुत युवकों के साथ। इस पर हम कई बार चर्चा कर चुके हैं कि इस समय ब्रेन की शक्ति काफ़ी कम होती जाती है डे बाय डे। इन्हें कुछ अभ्यास करने को हम सजेस्ट करेंगे, जिससे आज तक हम देखते आ रहे बहुत सुंदर परिणाम निकलते आ रहे हैं।
जी।
सवेरे उठकर तो ये 108 बार लिखेंगे, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, और रात को किसी भी टाइम सोने से पहले, उससे पहले मैं एक महान आत्मा हूँ, 108 बार लिखेंगे। इन दोनों संकल्पों से क्या होता है, ब्रेन को एनर्जी मिलने लगती है। थोड़ा सा ये ज्ञान योग पर ध्यान दें ताकि जो प्रेशर इन पे रहता है, थोड़ा बहुत तो रहता ही होगा, उसको ये आराम से मैनेज कर पाएं, उसको सहज भाव से लें, लाइटली उसको देखें और एकदम टेंशन में ना आ जाएं। दूसरा अभ्यास इन्हें करना है, मैं आत्मा स्वराज्य अधिकारी हूँ, मन बुद्धि की मालिक हूँ। ये राजयोग का बहुत सुंदर अभ्यास है।
जी।
अपने कोई फीलिंग देनी है कि मैं मालिक हूँ, मन बुद्धि मेरे कंट्रोल में है, मेरे अंडर हैं, और मन को कहना है तुम शांत रहो, तुम शक्तिशाली हो जाओ, तुम्हारे अंदर बहुत शक्तियां हैं, उन्हें जागृत करो। और बुद्धि को कहना है तुम स्थिर हो जाओ, अब जो मैं काम करूं तुम इसमें ही लग जाना, या जो अब मैं सुनूं पढ़ूं तो उसे याद कर लेना। तो बहुत जल्दी दिन में 5 बार कर लिया जाए, कभी-कभी बीच-बीच में 2-2 3-3 घंटे के बाद, तो इससे इनकी स्थिरता बहुत अच्छी बढ़ जाएगी।
जी।
लेकिन इन्हें ध्यान रखना है कि कौन सी चीज़ें इनके मन को अस्थिर कर रही हैं।
हम्म, हम्म।
ये टीवी ज़्यादा देखते हैं, गपशप ज़्यादा करते हैं, क्रोध इनको ज़्यादा है, मोबाइल पे ज़्यादा बात करते हैं या नेट पे इधर उधर जाते हैं। ये सब चीज़ें मनुष्य के मन को विचलित करती हैं। मन जब विचलित हो जाता है तो बुद्धि अस्थिर हो जाती है, फिर काम में लगती नहीं है। अभी मन पर छाया हुआ हो कोई और चीज़ तो बुद्धि कैसे काम करेगी। उन सब चीज़ों का इसे परहेज भी करना है। इतना ही ध्यान देंगे तो हर काम में इनकी रुचि होगी, स्थिरता होगी।